सिरिगड़ी सिका समरन करिके माई सार दाध्यान लगाई हे गोरा के लाली गजानन अपनी रख्यों क्रपा बनाई आज एक नन्हे बालक्की कथा सभी को रही सुनाई नंगर से ठे उर से ठानी का बालक सुन्दर एक बताई बालक गड़ पठ की कर भक्ती लेकिन पिता कुरासी ने आई जिस पर कर देख रपा गड़ पती वह दुनिया में धन्न हो जाई भानूना में रहा बालक का ध्यान गड़ सिक सगा लगाई सुन्दर मूरत गड़ पती जीकी ध्यान वहां पर करता जाई सुन्दर मूरत गड़ पती जीकी सुन्दर मूरत गड़ पती जीकी ध्यान वहां पर करता जाई सारे मेत्र वहां भानून के खुत हो करके पहुचे आई बिने सभी करते गड़ पती से सुनो ब्रहुजी ध्यान लगाई बन प्रदेश के तरह तरह के आपे के लिए फ़ल ले कर आई भोग लगा लो मेरे भगवाने मेहनत सब की सपल हो जाई जिन पेड़ों पर कभी चड़े ना सरपट चड़ गए तुम्हें बता इतने फ़ल लाई हैं प्रभूजी जिसके भूख सांत हो जाई इस पर भानू उठा जल्दी से और सभी से कहा सुनाई सारे फ़ल यहां सामेने रख दो गणपती लेंगे भूख मिताई सारे फ़ल यहां सामेने रख दो सारे फ़ल यहां सामेने रख दो गणपती लेंगे भूख मिताई सब बच्चों को रही दिखाई सभी फ़लों का एक एक करें भोग गणपती रही लगाए बहुत प्रिशन हुए सब बालके भानू भी मन में हरसाई सारे फ़ल जब खत में हो गए सबी से अमें करें विचार अप भी गणपती भूके होंगे कहां से हम लाएं आहार जितने फ़ल तेस बन के सब लिए गणपती भोग लगाए इस पर बोला बालक भानू समित्रों से कहां सुना दूसरे बनों से फल लाएंगे गणपती भूके रिह ना जाए दूसरे बनों से फल लाएंगे दूसरे बनों से फल लाएंगे घणपती भूके रिह नजाए इस पर बोले हैं तब गणपती सब पर बहुत तुशन बताई फल लाने की नहीं जरूरत लिया पेट भर भोग लगाई तुम सब बालक ठक गए होंगे यही पर आसन लियू लगाई नीचे बेठ गई सब बालक तब भानू ने कहा सुनाई अज्या से हमें आप की प्रभु जी बैठ गए सब नीचे आप रभु हमें दर्सन कब देंगे दर्सक प्यासे नेन बताई इस पर बोले है गिर जासो पे अभ वह समय आया है नाई कब वह समय आएगा प्रभु जी इतना दीजी हमें बताई कब वह समय आएगा प्रभु जी कब वह समय आएगा प्रभु जी इतना दीजी हमें बताई इस पर बोले हैं गड़ पति तब अभी और कोई रहा है आए इतने में बालक के पता तब साथ सभी के पहुचे जाए बहुत ही गुस्से में लगते थे बड़ा क्रोध मन छाया जाए और सभी बालक तब बोले चलो यहां से हम भग जाए सभी बालक आपस में मिलकर तरह तरह के तरक बताई इस पर भानू गड़ पति जी से कहता है तब बिना सुनाए मेरी रक्चा करने है तू आप केलास से पहुचे आए आह मैं जान गया हूँ भगवन आप मूरती गई समा यह मैं जान गया हूँ भगवन यह मैं जान गया हूँ भगवन आप मूरती गई समा इतने में बालक के पिदा तब बहुत गए गुसे में आए अब देखता हूँ तेरी रक्षा यहाँ कोई कैसी करता लेकिन उसके पिता का साथी उसके पिता से कहता जाए ऐसी गलती मत करना तो मैं गड़ बतीश का साथ निवाए गुसा कर अपने साथी से पिता न लीना हाथ चुड़ाय और पिता कहते बेते से बेटा सुन ली ध्यान लगा जो गर साथ चलेना मेरे दूचा वुक से मारी लगा तेरी बजह से इन लोगों ने मेरा किया आत्मा ने बता तेरी बजह से इन लोगों ने तेरी बजह से इन लोगों ने मेरा किया आपिमान बताई पिता को क्रोब तब आया देखो नेना लाले बरन हो जहाँ लेके ने भानू अपने मुख से नाम गड़पती लेता जा जब बालक को पकड़ पिता ने धका दिया तुम्हें बत लाए गड़पती जी मूरत से देखो प्रगट सामने हुए बता चाबु के हाथ पिता जो लेन है वह बालक को मार ले जा लेकिन चाबु को खुद पर चलता काराण कोई समझ न पाई बालक युस्त तुत गड़पती जी की मन ही मन में करता जा चाबु क चले पिता के उपर लहु लुहान हो गई बता चाबु क चले पिता के उपर चाबु क चले पिता के उपर लहु लुहान हो गई बताई बालक नामे जपे गड़पती का पिता मूर्चित हो गई आजब दसा देखी है बालक में पहुचा तुरत पिता धिग जाए आहां की बाते यही रहने दो अब आगे की बात सुनाए बालक की माता हुई व्याको ले और दाजी से कहा सुनाए पिता पुत्र नहीं आई अभी तके उनकी चिंता रही सता माता बोली है दासी से बसे तना ले बता लगाए अभी तक दोनों क्यों नहीं आए अपने बेटे को दे पठा इस पर बोली है तब दासी मुझसे यही हो सकता ना इस पर बोली है तब दासी पिस पर बोली है तब दासी मुझसे यह हो सकता ना आए गड़पत की भक्ती में तब तो मेरा बेटा भी पढ़ जाए संगत में बेटे की आपके गड़पत भक्त हुए सब आए पती आपके वहीं पोहँच है जहां पर आपका बालक जाए हाथ में चाबुक लेकर पहुँचे हाल कोई भी जाने ना इस पर माता हाथ जोड़ करे गड़पत जी से बचन सुना रक्छा कर ना गिर जानन दने बालक को कुछ हो ना जाए तभी वहां पर दोजन पहुँचे देखो रहे गुहारे लगाए का जब हो गया सेतानी जी सारा हाल दिया बतलाई गजब हो गया सेतानी जी गजब हो गया सेतानी जी सारा हाल दिया बतलाई चाब कले कर हाथ में पहुचे उलता पड़ा दाव बतलाई जो भी प्रहार किया बेके पर खुद ही लहू लुहान हो जाए सीधा सा हुई है उनकी सब दो मैं कह सकते ना बेहने लगी रख्त की धारा खोस में रही जराभी ना दोड़ी दोड़ी गई से ठानी आखन नीर रही चलकाई सेथे दोहो से पड़े थे जहां पर सब आपस में रही बताई सब जन भाग चलो जल्दी से सेथे हमें छोड़ेगा ना हम ही उसे यहां पर लाए जिससे आए सब हुआ बताई हम ही उसे यहां पर लाए हम ही उसे यहाँ पर लाए जिससे आई छोड़ेगा ना एक साथी केता दूजे से दिये गलपती दंडी बता दूजा पेता कहो न ऐसा नहीं सेत चोड़ेगा ना इतने में तब वहां से खानी दोड़ी दोड़ी पहुची यहाँ आखों से आसु की धारा देखो त्राही मामे मचाए भूले छमा कर दीजिये गलपती प्राणे लीजिये प्रभु बचाए माता कहती है बेते से यह दसा तेरी कारान आए देखो रुगन करे माँ बेते आखने आसु रहे बहाए माता कहती है बेते से अब मुझे कभी न सकल दिखाए माता कहती है बेते से माता कहती है बेते से अब मुझे कभी न सकल दिखाए माने बालक को धोते कारा नीर की धारा बहती जा चार लोग बालक के पिता को उठा वहाँ से ले कर जाए गड़पती जी की सरण में पहुचा मैं से बत हूँ गड़पती तो और आप ही लाज राखिये स्वामी क्रपा कीजिए नेरी और गड़पती जी का नाम निराला बालक है जब करता जाए बेता सामने तब मूरत के गड़पती जी को रहा मनाए बथम पूझ गज बदन बिनाया के एक बार बस ख्रपा हो जाए जीवन दाने पिता को दीजे जीवन मेरा सखल हो जाए जीवन दाने पिता को दीजे जीवन दाने पिता को दीजे जीवन मेरा सखल हो जाए तब फिर लीला रची गड़पती ने बालक की सुनी करण पुकार बने बेद तग गड़पती खुद ही पहुच गए करने उपचार बालक के घर पर जब पहुचे और पिता को देखा हाल फिर ना देर लगाई जरावी अरजी सुईकारी ततकाल और बालक को दरसन दे करे चले गए कैला सिकी और मुश्किल बक्त रात तब बीती और सुहानी आई भोर स्वास्त हुए बालक के पिता तबे जब कुछ दिन बीती है जाई बड़ा चम्बा हुआ सभी को जब बालक को कही बुलाई बड़ा चम्बा हुआ सभी को बड़ा चम्बा हुआ सभी को जब बालक को कही बुलाई मुझे करा दे बेटा दर समय जीवन मेरा सखल हो जाई मैंने नाम भगवाने का नहीं लिया तभी भी तुम्हें बताई जब अहवात सुनी बेते ने पिता को लेकर मंदिर जहां बेटा जय जय कार कर रहा पिता जी रहे भजन है गाय सदा ही देखो गड़पत अपने भगतों के कर पूरन काज जैसे अपने बाल भकत की देखो रखी ब्रभूने लाज गड़पत जी का भकत लाड़रा जिस पर क्रपा की बत लाए दिक्कूने लिखी कहानी संजो बगेल रही है सुनाए बाल भकते की महिमा का सुरनर दिवा करू मैं सिवा करू तिहारा पहली भ्यान चंठ हमारी आने विराजो बुद्धी के स्वामी भगवान प्रथम आप केसे पुझते हो गड़पत जी गड़े से महान बेनेपूर बठ आप कयाला संजो बगेल कर बखान भूल चूक ना होने पाई आई ना कोई व्योधान जैसी बनती कथा बखाने हम तो है मू रखना दान आपको जब तरदेव न जाने क्या जानेंगे हमें निसान आरती अचार की रचना है रखना देवा कलम कमान आरती अचार की रचना है आरती अचार की रचना रखना देवा कलम कमान गलेस कैसे बनेगा जानन कैसे हुआ इनकाय अवितार भाई बेहनो ध्यान से सुनना बता रही हम बार अमबार परवत पर थी गुपा जुहानी जहां पै बहती जल की धार करना था इस नान उमा को और नहीं था कोई द्वार तब गिर जाने अपने मेल को बना दिया पिंडी आतार अपनी सिधी उर सकती से किया उसे मानव साकार एसे जन्म हुआ देवाता पर नहीं सकते हम इन कार पारवती इस नान को जाएं बने गलेस जी पहरेदार पारवती इस नान को जाएं पार्वती इस नान को जाए बने गड़ेस जी पेहरेदार इसी घड़ी के लासत आए महादेव संभूत्र पुरार गुफा में जाना चाहे रहे थे बाल गड़ेस न किया इंकार अपना परचे उस बालक को सिव संकर देते कईवार द्वार पाल है बाल गड़ेसा नहीं मानने को तैयार पिता पुत्र में युद्ध छिड़ गया बढ़ी भयानक जो तकरार धटा रहा मैं दाने में जमके बालक जगना माना हार भोले ने तिर सूली उठाया एसा खिया बालक परबार दो तुकड़े हो बैगड़ेस के दिया है उसकासी से उतार दो तुकड़े हो बैगड़ेस के दो तुकड़े हो गड़ेस के दिया है उसकासी से उतार बाहर आई पार बती जी निकली मुख से चीक पुकार स्वामी क्या कर दिया है आपने कुछ तो कर लेते इंतिजार पुत्र आप का है यह बालक किया है आपने क्यों संघार इसके प्राण बचाए स्वामी गिरजा करती रही गुहार भोले नात अपसोस जताए लेकिन मन में किये विचार तुरत दिसाया देसे गड़ों को उस बालक कासी से लिया है जो माता है अपने बालक को अपनी कीठ के तरप सुलाए ना देखेगी ना रोपेगी ना तुम पर आरोप लगाए ना देखेगी ना रोपेगी ना देखेगी ना रोपेगी ना तुम पर आरोप लगाए यसी मा को चले ढूणने पीते तरत जो पुत्र सुला ले आये थे सी सब बजका धर से जोड दिया बतला जीवत हो गया गिर्जा लल्ला देवी देवता खुशी मना सल चिकस्ता ऐसी अदवुद सिव संकर भोले कर भाए लाखों बरसों हो गयी सुपो सारी दुनिया है रत खाई है भादों की चौथे प्यारी जन्म का उश्यव है किहलाई मंगल गान मचा परवत पर नारद भीडा रही बजा धर से सी स लगा जो गजका आप गजानन हुए कहाई धर से सी स लगा जो गजका दर से सी स लगा जो गजका आप गजानन हुए कहाई बजपन से ही लड़ू खाते तुम लड़ू प्रेमी के हिलाई लड़ू खा कर पेट बढ़ गया जादा तुम तो दोड़ी नपा लीला किये अनों को तुमने कितनी लीला हम गिलवाई प्रत्वी पर चक्कर की चर्चा बच्चा बच्चा रहा सुनाई मात पिता को माने प्रत्वी साथ चक्कर लिये लगा देवताओं मैं थी इस परधा चक्कर पहले कोन लगा जीतर गए थे इस परधा पहला नंबर जीते जाँ उसी समय से गड़पत देवा प्रथम पूज जग में किहलाए उसी समय से गड़पत देवा उसी समय से गड़पत देवा प्रथम पूज जग में किहलाए बहुत बुरा गंदर विताईसा जिसके बारे में बतलाँ धर्म करम में बाधा देता खूब रहा उत पात मचा यग्य हवन और भंदारे में सबका वो नुकसान करा एगंदर में चतुर मूसक था इसको कोई पकड न पाई संतिर सी साधू सन्यासी देवताओं से अरज लगा एगंदर में रहा बरदानी उनकी वाधा दिये मिता इस मूसक धर्म को पकड़े अपनी सवारी लिये बना इस मूसक धर्म को पकड़े इस मूसक गंधर्म को पकड़े अपनी सवारी लिये बनाई मूसक का उद्धार कर दिया और इस राप से मुक्त कराई बड़े दयालू गड़ पति वप्पा पापी को भी मारी लगाई सिंदूर सुर्था बढ़ा भयां करे सुरो को बंदी रहा बनाई ब्रम्हा जी की पूजा परता जिससे कोई जीत न पाई अपनी सूड से मारा उसको आसमान से दिया गिराई वो समुद्र में गिराई सीधा प्राले पकेरू उड़े कहाई देवी देविता गड़ राजा की जूम जूम के जै जै गाई सुन्दूरी दानब से क्यूपी देवे लोग को मुक्ते कराई सुन्दूरी दानब से क्यूपी सुन्दूरी दानब से क्यूपी देवे लोग को मुक्ते कराई एक समे देवा गजानने अलग अलग अवतार में आये अव तक जो अवतार लिये हैं आठ वही अवतार कहाई बक्र तुंड के रूप में भगवन आये जग में पहली बार एक दंत है प्यारा प्यारा गणपति का दूजाय अवतार बढ़े उदर से हुए महोदर रूप तीसरालियो निहार गज के मुक से बने गजानने रूप आप काई है चार लंबो अदर है पंचम ताया वदार है जिनका बढ़ा कमाल विकट है चटमे जिनकी जग में एसी कोई नहीं मिसाल विकट है चटमे जिनकी जग में बिकते छतवे जिनकी जग में एसी कोई नहीं मिसाल दिगने हर्ता साते वे देवा दिगने काटते हैं ततकाल धूम बढ़ने हैं रूप आठवा सभी रूप के पाबन द्वार किसी रूप की पूजा करिये सभी रूप करते उधार कोई इनसा नहीं दयालू कोई इनसा नहीं उधार अपने सारे भक्त जनापर पानी सावर साते प्यार भादों का जब आये महीना रिम जम रिम जम गेरे पुहार परम दयालू गड़ देवा की घर घर होती जय जय कार परम दयालू गड़ देवा की परम दयालू गड़ देवा की घर घर होती जय जय कार मोदक से ही खुस हो जाते लंबो दर अपने गड़ राज जो ही पान जने उलाता देते खुसिया उसे नवाज देवों के स्वामी कहलाते कहलाते देवा सरताज सूरज चांद विशी से जपाते तीन लोग में इनका राज सबसे पहले पूजे जाते जहां भी होता मंगल का आज साथ आपके खड़े मिलेंगे देखर देखो तुम आवाज दूबा इनको रोज चड़ाओ देंगे अपनी किस्मत माज उदर के सारी रोग मिटाएं दूबा में ओ सधी का राज उदर के सारी रोग मिटाएं ओ दर के सारी रोग मिटाएं दूबा में ओ सधी का राज भकतों के सुक दुख के साती दीन दुखी के हैं हम राज फरसाधारी गड़पति देवा सारे जग को तुम परनाज जिसको बुद्धी मिली आपकी हो गया उनका मस्त में जाज दस दिन रहती धूमें आपकी घर घर सजती हैं महराज साम सबेरी होई आरती धोल नगाडे संक बजाए बच्चे बूढे और महलाए सिवननदन की जे जे गाए में गाई है बड़ी भयानटे देना तुम धनवान बनाए आलहा लिखे आचारे आरती संजो बघेले रही है सुनाएं गड़ पती जी की आलहा गाएं